तो ISL Season 8 का मैच नंबर 56 हो चुका है खत्म। मैच हो रहा था Mumbai City FC versus Bengaluru FC, लेकिन इससे पहले मैंने आपको लास्ट चार मैचों का अपडेट नहीं दिया था। 52 नंबर मैच जो हुआ था SC East Bengal versus Mumbai City FC, उसका अपडेट नहीं मिला था। एटीके मोहन बागान और ओडिशा एफसी का मैच तो भाई कैंसिल हो गया था, मैच नंबर 53। उसके बाद match number 54 FC Goa versus Chennai FC, match number 55 Kerala Blasters FC versus Hyderabad FC. तो इन सभी मैचों के बारे में हम लोग छोटा सा बातचीत करेंगे और उसके बाद कल से मैं आपको जैसे प्रीव्यू वीडियो रिव्यू वीडियो देता हूं उस तरीके से ही देने वाला हूं। सिर्फ इस वीडियो में मैं आपको टोटल जो लास्ट मैच हुआ है जो कि मैंने कवर नहीं किया है उसके बारे में बताने जा रहा हूं, एकदम शॉर्ट में बताऊंगा। तो आपको अगर जानना है ये सब कुछ इन सभी मैचों के बारे में तो वीडियो का अंत तक जरूर देखते रहना। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मैच नंबर 52 के बारे में जो कि हुआ था SC East Bengal versus Mumbai City FC. इस मैच का स्कोर लाइन था 0-0, दोनों की तरफ से कोई भी गोल नहीं आया था और एससी ईस्ट बंगाल लगातार दस मैचों में अभी तक जीत नहीं हासिल कर पाया है, जो कि बहुत ही बड़ा बैड रिकॉर्ड है उनके लिए। लेकिन मुंबई सिटी एफसी के साथ इस मैच पे मैच नंबर 52 पर एससी ईस्ट बंगाल ने बहुत ही शानदार एक डिस्प्ले हमें दिखाया था। खास करके डिफेंसिवली बहुत ही अच्छा इनका काम हुआ था। मुंबई सिटी एफसी लगातार अटैक कर रहा था, लेकिन डिफेंसिव लाइन बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन करके रखा था ईस्ट बंगाल और काउंटर अटैक में बहुत सारा चांसेस क्रिएट किया था यहाँ पर। तो ईस्ट बंगाल का प्रदर्शन बहुत ही अच्छा जा रहा है रेनेडी सिंह के अंडर और नेक्स्ट मैच भी वो शायद as a interim head coach की तरह काम करने वाला है। जो नया हेड कोच है अभी भी भाई क्वारंटाइन पर है। दूसरी तरफ मुंबई सिटी एफसी का अभी भाई हाल बहुत ही पतला दिख रहा है, क्योंकि आज का जो मैच हुआ है लास्ट मैच आज हो रहा था बेंगलुरु एफसी के खिलाफ, वहां पर भी उनको हार स्वीकार करना पड़ा है। लेकिन ईस्ट बंगाल के खिलाफ एक पॉइंट तो उन्होंने लिया था, स्कोर लाइन 0-0 था, जिसके चलते मैच ड्रॉ हो गया था और मुंबई सिटी एफसी को एक पॉइंट मिला था वहां से और ईस्ट बंगाल को भी मिला था। तो मुंबई सिटी एफसी शायद उस मैच पे लगातार चार दफ़ा जीत नहीं पाया था, कुछ मैच ड्रॉ किया है, कुछ मैच हारा है और आज जो मैच हुआ है उसके बारे में हम लोग बाद में जाकर बात करते हैं। तो 52 मैच का अपडेट मैंने दे दिया। उसके बाद 53 जो हुआ था एटीके मोहन बागान वर्सेस उड़ीसा एफसी का, वो मैच भाई पोस्टपोन हो गया है कोविड के चलते। एटीके मोहन बागान के 4-5 खिलाड़ी कोविड पॉजिटिव हो गया था मैच डे पर और उस मैच को पोस्टपोन कर दिया गया है, किसी दूसरे डेट पर इस मैच को खेला जाएगा। और उसके बाद उसी दिन रात साढ़े नौ बजे से एक मैच हुआ था, match number 54 FC Goa versus Chennai FC, जहां पर एक अच्छा प्रदर्शन दिखाया था हमें एफसी गोवा ने। डिफेंसिवली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग कहीं ना कहीं नजर आया था चेन्नई एफसी, बहुत सारे सेव्स उन्होंने लगाया था, लेकिन अंत में जाकर यहाँ पर एफसी गोवा की तरफ से जॉर्ज ओर्टिज ने 82 मिनट पर एक शानदार गोल लगा दिया था और यही गोल भाई इस मैच पे जीत दिलाया एफसी गोवा को। चेन्नई एफसी ने एक भी गोल नहीं लगाया था, हालांकि उन्होंने भी चांसेस क्रिएट किया था लेकिन चांस को भुना नहीं पाया है। जॉर्ज ओर्टिज ने भाई एक बहुत ही शानदार शॉट लगाया था, शायद लॉन्ग डिस्टेंस से ही था वो शॉट, और उसी गोल के चलते एफसी गोवा को जीत मिला था। तीन पॉइंट उन्होंने हासिल किया था और मैच भाई बहुत एंटरटेनिंग था। मैंने पूरा मैच देखा था लेकिन इसको कवर नहीं कर पाया था किसी रीज़न के चलते। उसके बाद नेक्स्ट मैच हुआ था 55 Kerala Blasters FC versus Hyderabad FC. ये भी मैच भाई बहुत ही ज़्यादा टाइट था क्योंकि केरला ब्लास्टर एफसी ने इस मैच पे जीत हासिल किया था। दूसरी तरफ हैदराबाद एफसी ने भी भाई बहुत ही अच्छा अच्छा अटैक क्रिएट किया था, चांसेस क्रिएट किया था, लेकिन उसको भुना नहीं पाया था। हाफ टाइम से ठीक पहले ही बयालीस मिनट पर वाजकुज ने केरला ब्लास्टर एफसी की तरफ से एक वॉली लगाकर गोल को फिनिश किया था और शायद एक थ्रो इन से हुआ था, हरमनजोत खाबरा ने थ्रो दिया था। उसके बाद शायद सालादुस्समान ने इसको असिस्ट किया था हिट देकर और उसके बाद वॉली लगाकर फिनिश किया था। वाजक्वेज एकदम वर्ल्ड क्लास फिनिश था और इसी गोल के बदौलत केरला ब्लास्टर एफसी ने इस मैच में जीत हासिल किया था। हैदराबाद एफसी ने भी बहुत सारे चांसेस क्रिएट था, ओगबेचे को भाई बहुत सारा मौका मिला था लेकिन उन सभी मौकों को वो भुना नहीं पाया है। एक दफ़ा तो एकदम खुला मौका था लेकिन चिंगलेनसाना सिंह के गलती के चलते वो गोल नहीं दाग पाया ओगबेचे। वहाँ पर ओगबेचे और तालमेल में हमें थोड़ा बहुत कमी दिखा था, तो जिसके चलते यहाँ पर हैदराबाद एफसी को हार स्वीकार करना पड़ा। लगातार आठ मैचों में अनबीटन रन उनका चल रहा था और केरला ब्लास्टर एफसी का भी वही हाल है और उन्होंने ही भाई अपने कॉम्पिटिटर का जो रिकॉर्ड है उसको तोड़ा है, तो केरला ब्लास्टर एफसी एक कदम आगे गया है इस मैच पे। उसके बाद नेक्स्ट और लास्ट जो मैच हुआ है आज मुंबई सिटी एफसी के साथ बेंगलुरु एफसी का मैच नंबर 56, यहाँ पर जीत मिला है बेंगलुरु एफसी को। क्या खतरनाक परफॉर्मेंस किया है भाई बेंगलुरु एफसी ने। बेंगलुरु एफसी ने पहले हाफ में ही तीन गोल दाग दिया था। उसके बाद सेकंड हाफ में मुंबई सिटी एफसी ने भी भाई बहुत सारे चांसेस क्रिएट किया था, लेकिन जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ बार बार के चांस को अच्छी तरीके से यहाँ पर यूटिलाइज नहीं कर पा रहा है और मुंबई सिटी एफसी का टीम थोड़ा बहुत हमें बिखरता हुआ दिख रहा है। विनीत राय जो नया साइनिंग है उनका उड़ीसा एफसी से उनको लिया गया है, वो भाई आज के मैच पे प्लेइंग इलेवन में शामिल था लेकिन उतना ज़्यादा प्रभाव नहीं डाल पाया क्योंकि मुंबई सिटी एफसी का खेलने का तरीका अलग है, उड़ीसा एफसी का अलग था, तो अभी भाई घुल मिल जाने में थोड़ा तो टाइम लगेगा, जिसके चलते उनका परफॉर्मेंस नहीं आया है। मिडफील्ड में थोड़ा बहुत हमें आज आ, हमें जाहो का कमी खिला है क्योंकि वो भाई लगातार शायद चार येलो कार्ड पिक किया था, जिसके चलते उनको आज सस्पेंड रखा गया है एक मैच के लिए। उसके बाद नेक्स्ट मैच से वो अवेलेबल हो जाएगा, लेकिन बेंगलुरु एफसी ने एक ज़बरदस्त परफॉर्मेंस डाला है भाई। आठ मिनट में दानिश फारूक ने एक गोल लगाया था, जिसके चलते बढ़त मिल चुका था यहाँ पर बेंगलुरु एफसी को और उनका फिनिश बहुत अच्छा था। यहाँ पर गलती हुआ था मुंबई सिटी एफसी की डिफेंस लाइन द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट प्रिंस इबारा ने 23 मिनट पर एक शानदार गोल लगाया। उसके बाद शायद 45 मिनट पर एक गोल आया था प्रिंस इबारे की तरफ से ही, हेड देकर उन्होंने बॉल को फिनिश किया था। यहाँ पर सेट पीसेस से गोल मिला है बेंगलुरु एफसी को और बेंगलुरु एफसी ने पहले हाफ में तीन गोल लगाकर इस मैच पे बढ़त बना लिया था। मुंबई सिटी एफसी के ऊपर बहुत ही ज़्यादा प्रेशर था सेकंड हाफ में और सेकंड हाफ में परफॉर्मेंस कहीं ना कहीं खराब ही रहता है। मुंबई सिटी एफसी का जो स्टैट्स हमें बता रहा है उसके अनुसार मुंबई सिटी एफसी उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है सेकंड हाफ में। फर्स्ट हाफ में ही वो ज़्यादातर गोल लगाया है इस सीजन। तो सेकेंड हाफ में फिर भी हमें आज अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला है। बहुत सारा उन्होंने खतरनाक खतरनाक चांसेस क्रिएट किया था, लेकिन कहीं ना कहीं बेंगलुरु एफसी की डिफेंस लाइन गुरप्रीत सिंह संधू ने सेव लगाया है। शायद गुरप्रीत सिंह संधू ने चार या पांच एकदम डायरेक्ट सेव किया है आज। मुंबई सिटी एफसी का खतरनाक अटैक था भाई इस मैच के अंत में जाते जाते, लेकिन गोल नहीं उनको मिला है। बेंगलुरु एफसी ने तीन गोल दागकर इस मैच से तीन पॉइंट हासिल कर लिया है। लेकिन दोनों ने अच्छा खेला है, दोनों ने अच्छा कोशिश किया है। पॉइंट टेबल में भाई बहुत ही बड़ा अब हमें हलचल नजर आ रहा है। Mumbai city FC one of the top contender लग रहा था भाई ISL शील्ड के लिए, लेकिन अभी बहुत सारा टीमों के रास्ता खुल चुका है, कोई भी भाई बन सकता है अभी ISL शील्ड विनर। चलिए देखते हैं कि सीजन अंत होने तक क्या क्या होता है। लेकिन कल का जो मैच होगा भाई उसके बारे में हम लोग बात करेंगे जमशेदपुर एफसी और एस ईस्ट बंगाल के बारे में, लेकिन इस वीडियो में नहीं, नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, एक स्पेशल प्रीव्यू वीडियो में इसके लिए आपको दे दूंगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो को यहीं पर एंड कर रहा हूँ। आपको इतना सारा मैच में से कौन सा मैच ज़्यादा पसंद आया है जो जो मैंने आज रिव्यू किया है, आप लोग जरूर कमेंट करके बताना। बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ।